PG welcome to you in PG point. So देखिए, वीडियो के अंत तक बने रहिएगा, मैं आपको बताऊंगी कि क्या चीज़ें लेना बेस्ट है, आप प्रिपरेशन कैसे कर सकते हैं, हर एक चीज़, ठीक है। तो आज का सबसे बड़ा सवाल ये था कि मैम आज बहुत दिनों से ये क्वेश्चन चल रहा था कि मैम पेपर ऑब्जेक्टिव होगा या सब्जेक्टिव। देखिए, मैं हमेशा से आपसे यही बोलते आ रही थी इतने दिनों से कि चाहे जो बच्चे पूछ रहे थे मैं उन सबसे यही बोल रही थी कि जब तक आपको ऑफिशियली नोटिस ना मिल जाए तब तक आप ना मानिए कि ऑब्जेक्टिव होगा, चाहे ना मानिए कि सब्जेक्टिव होगा। एक जो ऑफिशियल नोटिस आपने देखी है उसमें पाठ्यक्रमों लिखा है, उसमें बीएड से रिलेटेड नहीं लिखा है, तो वहां पे भी संशय की स्थिति है। अब आप ये सोचिए, जो प्रकाशन है, जो प्रकाशन वाले लोग होते हैं उनके पास तो, तो कितने सालों से ये काम वो कर रहे हैं। अब देखिए, ये 2022 के आपके सी एस जे एम यू के लिए इजी नोट्स मार्केट्स में आ गए हैं। कैसे आ गए हैं तो देखो, आप देख सकते हो ना यहाँ पे, देखो पेपर शिक्षा के दार्शनिक परिप्रेक्ष्य, शिक्षा के मनोवैज्ञानिक परिप्रेक्ष्य, शिक्षा के समाजशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य, ये आपके तीनों पेपर के इजी नोट्स हैं, ठीक। अब ये इजी नोट्स मार्केट में अवेलेबल है, ये कानपुर से परचेज कर सकते हैं फिलहाल, और बाकी अगर आप मंगाएंगे तो आपको मिल भी जाएंगे, ऐसा नहीं है कि नहीं मिलेंगे। आप अपने बुक स्टोर में बोल दो तो वो ला के दे देंगे आपको। तो अब देखो, इसमें इन्होंने जो क्या किया है, टू इन वन बनाया है। जैसे टू इन वन का मतलब ये है कि इसमें आपका सब्जेक्टिव पोर्शन भी है और ऑब्जेक्टिव पोर्शन भी है। क्या कहा मैंने, इसमें आपका सब्जेक्टिव पोर्शन भी है और ऑब्जेक्टिव पोर्शन भी है, दोनों चीजें हैं। तो अब आप समझिए कि अगर इन लोगों को यही पता होता कि पेपर ऑब्जेक्टिव होगा तो ये लोग सिर्फ ऑब्जेक्टिव के इजी नोट्स बना देते। अगर पता होता सब्जेक्टिव होगा तो ये लोग सब्जेक्टिव के जैसे इजी नोट्स बना देते, बना देते कि नहीं, जैसे हमेशा से सब्जेक्टिव बनाते आए हैं वैसे बना देते। पिछली बार सेकेंड ईयर वाले जो बच्चे थे उनके लिए पूरा पूरा जो इजी नोट्स आया था केवल ऑब्जेक्टिव आया था। समझ में आ रही है बात? 2021 में जो सेकेंड ईयर के बच्चे थे तो चाहते तो वो इस बार इजी नोट्स में मल्टीपल भी बना सकते थे, लेकिन प्रिंट कैसा करवाया, टू इन वन। क्यों? क्योंकि अभी तक ऑफिशियल नोटिस के द्वारा ये क्लियर ही नहीं किया है यूनिवर्सिटी ने कि पेपर जो आपके बीएड फर्स्ट सेम के लेने वाले, पहली बात तो सेमेस्टर प्रणाली ले आए, ऊपर से अभी उन्होंने ये नहीं क्लियर किया है कि आपका सब्जेक्टिव होगा कि ऑब्जेक्टिव। अब यदि आप अपने दिमाग से अगर सोचो तो क्या सोच पा रहे हो कि देखो कोरोना का नया वेरिएंट आ रहा है, सबको पता है कि तेजी से फैल रहा है, है ना, तो चांसेस अब हर बार प्रमोट तो किया नहीं जा सकता है, पता चले कि हर साल प्रमोट ही कर रहे हैं बच्चों को, ये तो कर नहीं सकते। तो उस स्थिति में पेपर वो ऑब्जेक्टिव ले सकते हैं, अन्यथा पेपर सब्जेक्टिव भी ले सकते हैं। अब ये डिपेंड करता है किस पे, या आप कह लो ये डिपेंड करता है कोरोना पे, या ये कह लो कि ये परिस्थितियों पर निर्भर करता है। और साथ में ये यूनिवर्सिटी से हमारे अगर वो देख रहे हो या वो कहीं से उन तक ये वीडियो पहुंच जाए तो इट्स माई हम्बल रिक्वेस्ट कि सर एक बता दीजिए आप एक बार, तो जो बच्चों में ये कन्फ्यूजन है ये दूर हो जाए। आपकी क्या राय है, पेपर ऑब्जेक्टिव होना चाहिए कि सब्जेक्टिव, ये कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। अब देखिए नेक्स्ट थिंग कि आप प्रिपरेशन कैसे करेंगे। सबसे पहले आप एक चैनल सर्च कर लो PG Point.
देखो जैसे होम होता है, वीडियोस होता है, प्लेलिस्ट होती है, तो आप प्लेलिस्ट के सेक्शन में जैसे ही चेक ये टिक करोगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस खुल के आ जाएगा। कैसा? ऐसा। तो देखो एक तो मैं आपको बता दूं, एक आपकी सुबह दस बजे क्लास होती है पेपर टू की, एक आपकी शाम को पांच बजे क्लास होती है पेपर थ्री की, ठीक है। अब आप कहेंगे क्या मैम पेपर वन, तो आ, अगर आप नए हैं तो पहले ही जुड़ जाइए। पेपर वन की क्लासेस आपकी 28 वीडियोस के साथ 80 नंबर की क्लासेस आपकी पूरी हो चुकी हैं, ठीक है। अब मैम हम कैसे पढ़ें, तो देखो सुबह दस और शाम पाँच बजे आना शुरू कर दो। देखो ये है आपकी बीएड फर्स्ट सेमेस्टर की पेपर थ्री की क्लास, बाईस क्लासेस हो चुकी हैं आपकी ऑलरेडी। आप प्लेलिस्ट के माध्यम से आराम से पढ़ सकते हो और कोई दिक्कत नहीं होगी। उस तरह वन टू थ्री मेंशन है तो आगे पीछे नहीं है क्लासेस। अब देखो पेपर टू की क्लासेस आपकी इक्कीस वीडियोस के साथ कंप्लीट हो चुकी है और सेल्फ स्टडी करने की कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स वगैरह हैं, आप जाकर के चेक कर लीजिएगा। पेपर वन की क्लासेस ये पूरी आपकी कंप्लीट हो चुकी हैं। बाकी ऑल सब्जेक्ट्स के सिलेबस रिलेटेड वीडियो है। अब आप सोच रहे होंगे कि, कि मैम अगर मैं क्या C S J M U से नहीं हूँ तो क्या मैं नहीं पढ़ सकता हूँ या पढ़ सकती हूँ? हमने कहा बिल्कुल पढ़ सकते हो। आप अपनी यूनिवर्सिटी का पेपर निकाल, वो सिलेबस निकाल लो और उसके बाद में उस सिलेबस से टॉपिक वाइज पढ़ते रहो। कहीं का सिलेबस नहीं चेंज होता है, बस डिफरेंट होता है चीज़ें, वो इसलिए क्योंकि कहीं कहीं पे ईयरली प्रणाली चल रही है और कहीं कहीं पे सेमेस्टर प्रणाली चल रही है। बाकी क्लास के बाद आपको पीडीएफ मिल जाता है, PG Point नाम से आपका एक TELEGRAM CHANNEL है, TELEGRAM CHANNEL का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा, सो आप लोग वहां से भी जुड़ सकते हैं, ठीक। तो बाकी बस आपसे इतना ही कहना चाहूंगी कि ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव के चक्कर में नहीं पढ़ो। मान लो पता चल भी गया कि ऑब्जेक्टिव पेपर होगा तो क्या नहीं पढ़ोगे, बताओ, तो क्या नहीं पढ़ोगे? पढ़ाई तब भी करनी पड़ेगी। और हाँ, जो बच्चे ये पूछ रहे हो कि मैम बुक्स ले लें कि ना लें, कि कि इजी नोट से ही पढ़ लें, देखो अब ये आपके ऊपर निर्भर करता है कि आप चीज़ों को किस तरीके से पढ़ रहे हो। अगर आपका मन है तो ले लो बुक्स, नहीं मन है तो आप इजी नोट से पढ़ लो। आप, आप इंटरनेट से स्टडी कर रहे हो, है ना, तो ये सब चीज़। और जो मैं क्लासेस दे रही हूँ आपकी वो बुक्स से ही दे रही हूँ और वो बुक्स के ही पीडीएफ है, तो वो आपको मैं TELEGRAM CHANNEL पे दे रही हूँ, आप वहाँ से भी पढ़ सकते हो। सब सुविधाएं आपके लिए हैं। बाकी अगर चैनल पर नए हैं तो फटाफट से बीएड वालों सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना ना भूलिएगा। और सुबह दस बजे शाम पाँच बजे आपकी रोज इसी चैनल पर क्लासेस होती है, क्लास में ज्वाइन करना ना भूलिएगा। सो हमेशा खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, कभी अपने लिए तो कभी अपनों के लिए। Till then take care, bye bye.